नमस्कार दोस्तों, Repairing_with_Niranjan YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे प्रेशर कुकर आखिर ख़राब क्यों होते हैं, ये बार-बार ख़राब क्यों होते हैं, लोग क्यों परेशान होते हैं। तो आज मैं आपको ऐसी ऐसी कुछ बातें बताने जा रहा हूं जिसे आप अमल करेंगे और इसे अपने दिमाग में गांठ बांध लेंगे तो आपका प्रेशर कुकर बार-बार ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह की जानकारी तो मैं भी आपको देने जा रहा हूं, तो आप हमारे साथ लगातार और बिना स्किप किए हुए पूरे वीडियो को देखिएगा। मैं फटाफट आपको बताने जा रहा हूं। क्या करते हैं, ऐसे डालते हैं, ये देखिए इस तरह से कुकर के अंदर ढक्कन को डालते हैं इस तरह से। इससे क्या होता है, यह जो पोर्शन देख रहे हैं दोस्तों, मैं सीटी निकाल के बताता हूँ। यह जो पोर्शन देख रहे हैं यह खराब हो जाता है और हमारा यहाँ से लीकेज होना चालू हो जाता है। पहला जो है समस्या यहीं से शुरू होता है कि लोग नया नया में लाते हैं और इस तरह से ज़बरदस्ती डालते हैं, जबकि डालने का तरीका इस तरह से है, देख सकते हैं इस तरह से। आपका जो प्रेशर कुकर है इसका 90 डिग्री में कोण बनना चाहिए, जैसा कि या आप ऐसे समझें, मान लीजिए हमारा यह पूरब दिशा है और यह पश्चिम दिशा है, तो जब हम डालेंगे तो हमारा जो हैंडल, या जो हैंडल देख रहे हैं, यह हैंडल यह रहेगा उत्तर दिशा की ओर इस तरह से, या दक्षिण दिशा की ओर इस तरह से। तो इससे क्या होगा, हमारा खराब नहीं होगा। मैं आपको डाल के दिखाता हूँ, ये देखिए, ठीक है, इस तरह से हम डालेंगे, देखिए पूरा पश्चिम और मान लेते हैं इसे उत्तर। तो इस तरह से अगर हम कुकर को निकालेंगे और ढुकाएंगे, माने निकालेंगे और डालेंगे, तो हमारा प्रेशर कुकर ख़राब नहीं होगा। ऐसे लगा लेंगे, ठीक है। तो प्रेशर कुकर ख़राब होने का सबसे मेन कारण तो यही है कि लोग जानते नहीं कैसे इसे डालना है। और दूसरा कारण दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे हम लोग खाना पीना बना लेते हैं, ठीक है, खाना हमने बना लिया, उसके बाद क्या करते हैं, खाना बन गया, उसके बाद इसमें भाप भरा हुआ रहता है और लोग क्या करते हैं, कलछुल छोलनी से यहाँ इस लोग को तो खोल देते हैं इस तरह से, खोल देने के बाद यहाँ तो भाप भरा हुआ है, इस सीटी को नहीं उठाते हैं, इसे पूरी तरह से बाहर नहीं निकालते हैं और कलछुल छोलनी से यहाँ पे देना शुरू कर देते हैं, ढाई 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 ढाई। इससे क्या होता है, इसका जो यह बॉडी है, जो ढक्कन का जो देख रहे हैं भाग, यह दब जाता है, इससे हमारा लीकेज का प्रॉब्लम हो जाता है। ठीक है, दूसरा समस्या है लीकेज हो जाता है। तो जब भी हम खोलें तो ढक्कन के अंदर जो कुकर के अंदर जो बाष्प है उसे पूरी तरह से बाहर निकाल ले, या कोई पानी के बर्तन में कुकर को रख दे, जब ठंडा हो जाए तो हम इसे खोलेंगे इस तरह से तो ये अपने आप नीचे की ओर ऐसे गिर जाएगा। तब हम खाना जो भी बना हुआ सामान है उसे निकाल पाते हैं। तो यह हमारा दूसरा समस्या हो। तीसरा क्या होता है दोस्तों, तीसरा प्रॉब्लम कुकर खराब होने का कारण मैं आपको बताता हूँ। जैसे हमारा खाना पीना बन गया, ठीक है, और यह सीटी लगे ही रहता है, लोग इसे निकालते भी नहीं है, ऐसे लगे रहता है। और इसके अंदर जो भी कचड़ा गया, मतलब दाल पानी धुलाई वुलाई जो भी हुआ, तो यहाँ पे पैक हो गया, यहाँ पे पैक हो गया। फिर हमको खाना बनाना है तो यहाँ पे डाल दिए, फिर हम इस तरह से बंद कर दिए, ठीक है। अब क्या होगा, तो जो भी हमारा खाना फिर से बनना शुरू होगा तो भाप नहीं निकल पाएगा, और नहीं निकल पाएगा तो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। तो यह छेद हो जाएगा, इससे हमारा कुकर खराब हो जाएगा। अगर लोग क्या करते हैं, इस छेद हो जाएगा तो ब्लास्ट तो नहीं होगा, फिर क्या करेंगे लोग, इसमें कांटी ठोक देंगे, तो हमारा टाइट फिटिंग हो गया। उसके बाद फिर से खाना बनाएंगे, इसको नहीं साफ करेंगे तो भी नहीं करेंगे। उसके बाद हमारा कुकर खराब होने का पांचवा और चौथा कारण जो भी है, क्या होता है, जब गैस पूरी तरह भर गया तो क्या होगा, कुकर ब्लास्ट होगा। ब्लास्ट होगा तो क्या होगा, यह बॉडी ऊपर की ओर हो जाएगा, या ढक्कन भी छितरा जाएगा। तो इस तरह से कुकर ब्लास्ट हो जाता है। तो हमारा पांचवा कारण है। छठवां कारण बताता हूं मैं आपको दोस्तों, कुकर खराब होने का कारण कि हमारा जो रबड़ है, देख सकते हैं रबड़, ये रबड़ को लोग क्या करते हैं, धोते भी नहीं हैं, इसमें मिट्टी सिट्टी जो भी लगा है लगे रह जाता है, तो ज़्यादा समय तक यह नहीं चलता है, तो रबड़ हमारा ख़राब हो जाता है। तो जब भी धुलाई करें रबड़ को निकाल लें, उसके बाद अच्छी तरह से धुलाई करें, तो इससे हमारा कुकर ख़राब नहीं होगा। उसके बाद छठवां कारण मैं आपको बताता हूँ दोस्तों क्या है, जब लोग धोते हैं कुकर तो क्या करते हैं बता देता हूँ। ये जो ढक्कन है ये बहुत नाजुक चीज़ होता है, तो इसे थांस थांस के इस तरह से धोते हैं, थांस थांस। तो ये क्या होगा, ये जो ढक्कन का जो पोर्शन है ये देखते हैं ना, ये बाइंड हो जाता है। यह बाइंड होगा तो फिर लीकेज की समस्या होगा, तो ये भी हमारा कुकर खराब होने का ही कारण है, ठीक है। उसके बाद बहुत से कारण है हमारे कुकर खराब होने का, तो जैसा कि मैंने आपको बारी बारी से समझा दिया, तो इन सब से बचने के लिए क्या करना है, लिमिट मात्रा में जो हमारा खाद्य पदार्थ उसे डालना है, लिमिट समय तक डालना है और सभी चीज़ों की सफाई नियमित रूप से करना है। एक एक चीज़ का हमें सीटी की भी सफाई करना हो पड़ता है और करना चाहिए, नहीं तो हमारा सीटी भी ख़राब होता है। वेंट पाइप की भी सफाई करनी चाहिए और ये ढक्कन के जो जो किनारे किनारे जो देख रहे हैं इसकी भी सफाई करनी चाहिए आराम से। और और तो और क्या होता है दोस्तों, लोग बेपरवाह होकर काम करते कुकर को गिरा देते हैं। इससे क्या होता है, इससे ऐसे गिर गया तो क्या होगा, यह बॉडी बैंड हो जाएगा। तो यह भी हमारा कुकर खराब होने का सबसे मुख्य कारण है। तो इस तरह से हमारी अगर जानकारी देने के अनुसार अगर आप लोग ने काम किया तो आपका कुकर कभी ख़राब नहीं होगा, लंबे समय तक चलेगा दोस्तों। इस तरह दोस्तों आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों रिश्तेदारों पर शेयर करेंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।